पूर मुख्या मंत्री भुपेंदर सिंग हुड़ा के लिए गुरुवार का दिन तब भारी साबित हुआ जब सोन्य दरबार में उन्हें मुखी खानी पड़ी उनके सियासी कैदित के लिए दूसरा जटका तब मिला जब प्रवर्तर निदेशाले ने उन 14 प्लोटों को अट लगभ 30 करोड की कीमत के ये उद्योगिक प्लोट काले धन को सफेद करने के आरोप में अटेश किये गए हैं जाहिर है ब्रश्चार का यह एक बड़ा मामला है जिसमें भुपेंदर सिंग हुड़ा सीधे सीधे आरोपी बनाएं गए हैं हर्याना शेहरी विकास प्रादीकर के चेर्मेन होते थे तब यह रिवाडियां बाटी गए थी आरोप है उन्होंने ना केवल नियमों के साथ छेटकानी की बलकि प्लोटों की अद्ला बदली भी की गए इधर जहां प्रवर्टर निदेशालिया उन पर शिकंजा कस्ता जा रहा है वहीं सियासी तोर पर भी उ सोनिया ने यह भी कहा कि उन्हें कॉडिनेशन कमेटी का सयोजग बनाया गया था क्या वे एकता कर पाए सोनिया गांधी ने अंत है यह कहा कि आप वरिष्ट नेता है लिहाज़ा सबी गुटों में एकता कायम रखें उसके बाद ही आपके बारे में सोचे जाएगा जाहिर भुपेंदर हुड़ा को वहां से भी मूँ लटका कर आना पड़ा ग्यात हुआ है कि सोनिया वेराहुल गांदी भुपेंदर सिंग हुड़ा से इसलिए भी नाराज है क्योंकि उनका माना है कि भुपेंदर हुड़ा ने रॉबर्ट वार्ड़ा को खुश करने के लिए ऐसे ऐसे फैस्टे लिये थे जो कि आज कॉंग्रेस के लिए परिशानी का सबब बने हुए है बहराल हुड़ा के लिए चिंता इस बात को लेकर अधिक है कि विधासबद चुरॉब में महेंस कुछ दिन ही शेश है और ऐसे में सबी रास्ते बंद होते नजर आ रहे हैं हालकि 18 अगस्त को उन्हें ने अपनी ताकत भी दिखाई थी लेकिन कॉंग्रेस नेतिर्तव उस ताकत से विचलित होता नजर नहीं आ रहा है ऐसे में प्रवर्टर निदेशाले के इस एक्षिन के बाद पॉंग्रेस नेतिर्तव हुड़ा को कोई अहम जिम्मतारी देगी इसमें संध्या बना हुआ है जाहिर तोर पर समूचा हुड़ा गुट फस गया है कि क्या किया जाए